Hello Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि काफ़ी अच्छे होंगे। स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने TipsWala channel पर। आज का ये वीडियो थोड़ा अलग सा है। अ, मैं अभी-अभी एक हिंदी ट्रांसलेशन करके आ रहा हूँ, तो मुझे लगा कि इस बारे में बात करनी चाहिए मुझे। आज से 10 साल पहले क्या होता था कि हमें हिंदी ट्रांसलेशन करने के लिए या तो टाइपराइटर का यूज़ करना पड़ता था या ऐसा कीबोर्ड download करना पड़ता था। लेकिन आज हमारे पास कई सारे टूल्स अवेलेबल है जहाँ की हम ऐसे एसएमएस लैंग्वेज में एसएमएस लैंग्वेज में लिखकर ऐसा आउटपुट पा सकते हैं चुटकियों में। तो आइए देखते हैं कैसे।
लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाएं और हमारे वीडियोस का लाभ उठाएं। सबसे तेज।
तो दोस्तों, हम झटपट से बिना टाइम बर्बाद किए हुए उस टूल की तरफ चलेंगे जहां पे हम हिंदी, बंगाली, गुजराती कई सारे लैंग्वेजेस में लिख सकते हैं बिना उस लैंग्वेज को लिखने के लिए स्किल सेट के रिक्वायरमेंट के। ये बहुत ही इजी तरीका है। जैसे कि आप एसएमएस पर किसी को चैट करते हैं, एसएमएस लिखते हैं, व्हाट्सएप पे चैट करते हैं, एसएमएस लैंग्वेज होता है ना, मैं आ रहा हूँ, तुम कब आओगे, टी यू एम तुम, के ए बी कब, इसी तरीके से एसएमएस लैंग्वेज में लिख करके हिंदी में कैसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं उसको। तो उसके लिए हमें एक वेबसाइट पर जाने की ज़रूरत होगी जिसका नाम है चंगाथी हिंदी। ये हम सर्च करेंगे, पहला ऑप्शन आ रहा है ऑनलाइन हिंदी कन्वर्टर, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों देखिए ये, अ, हिंदी डॉट चंगाती डॉट कॉम, ये कई सारे लैंग्वेजेस में उपलब्ध है। हिंदी की जगह अगर आप बंगाली कर देंगे तो बंगाली डॉट चंगाती डॉट कॉम आ जाएगा, गुजराती कर देंगे तो गुजराती डॉट चंगाती डॉट कॉम आ जाएगा। कई सारे लैंग्वेजेस में ये वेबसाइट हमें, अ, ये फैसिलिटी अवेलेबल, अवेलेबल करवाता है। तो इसके कुछ ऑप्शंस हम पहले देख लेते हैं शुरू करने से पहले। पहला तो कन्वर्जन हो गया, जो भी आप लिखोगे यहाँ पे वो हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा क्योंकि ये हिंदी डॉट चंगाती डॉट कॉम है। इसके बाद डिक्शनरी आता है, इस पर एक बार देख लेते हैं। आ, यहाँ पे आप कुछ भी शब्द इंग्लिश के लिखोगे, जैसे मैं मॉर्निंग लिख रहा हूँ तो गो पर क्लिक करने के बाद ये आपका सारा ट्रांसलेशन यहाँ पे आ जाएगा कि उसको हिंदी में क्या कहते हैं। हिंदी सर्च का ऑप्शन यहाँ पे है। आ, यहाँ पे बहुत सारे, अ, अच्छे अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आप इनको, अ, अवेल कर सकते हो। फ्री का टूल है, बिल्कुल फ्री का टूल है। कोई अब लॉगिन रजिस्टर का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ, आप नहीं भी चाहो तो नहीं भी कर सकते हो। अब देखिए ये फंक्शन टेम्पोरली अनअवेलेबल है। एक्सपोर्ट टू इमेज की बात अगर करते हैं तो इसको भी देख लेते हैं हम। यहाँ पे हम यूनिकोड टेक्स्ट जो भी लिखेंगे, हिंदी ब्लॉग, इंग्लिश, जो कुछ भी यहाँ पे लिखेंगे हम, ये सब कुछ हमारा कन्वर्ट होके जिफ में आ जाएगा, जेपेग में आ जाएगा, पीएनजी में आ जाएगा। ये फॉर्मेट आप देख पा रहे हो, इन सब फॉर्मेट्स में ये हो जाएगा। यहाँ पे फॉन्ट साइज आप सेलेक्ट कर सकते हो, कलर सेलेक्ट कर सकते हो, और जो भी आप टेक्स्ट लिखोगे वो इमेज में कन्वर्ट होके आपको डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पे सिस्टम पर। तो फिलहाल हम कन्वर्जन पे ही टिके रहते क्योंकि ये वीडियो कन्वर्जन के बारे में। तो दोस्तों अगर हम एसएमएस पे किसी को लिखते हैं कि मैं आज तुम्हारे घर पर आ रहा हूँ, तो कैसे लिखेंगे? मैं एम ए I N मैं, ए ए जी आज, तुम्हारे घर पर आ रहा हूँ, पूर्ण विराम। पूर्ण विराम हम शिफ्ट और जो ये वाला बटन होता है इसे यूज करके लिखते हैं पूर्ण विराम। इसके बाद कुछ और हम ट्राई करते हैं। मैं आज ब्लॉग बनाने वाला हूँ, ठीक है। ये तो इजी हो गया। एसएमएस लैंग्वेज में जो भी आप लिखोगे वो हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। और सिंपली ये कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे आप, ये जैसे मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया, ये कॉपी पेस्ट करके आप फेसबुक पर, वेबसाइट पर, फोटोशॉप पर भी डाल सकते हो, प्रोवाइडेड that कि आपके पास फोटोशॉप पर वो फॉन्ट, हिंदी फॉन्ट अवेलेबल है। यहाँ पे फॉन्ट का भी ऑप्शन है, अगर आप चाहो तो यहाँ से फॉन्ट भी डाउनलोड कर सकते हो और फोटोशॉप के लिए या फिर एम एस वर्ड के लिए आप फॉन्ट इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हो। कुछ चीज़ें यहाँ पे ऐसी है जो कि शायद आपको दिक्कत आ सके, लेकिन बहुत ही ईजी है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। कुछ शब्द ऐसे हैं जैसा कि आप सोच रहे हो कि आ, मैं ये लिखूंगा तो ये आएगा, लेकिन कई बार कुछ और रिजल्ट आ जाता है। जैसे कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ, मैं आज अच्छा महसूस कर रहा हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे अच्छा जो लिखना था मुझे ये कुछ और आ चुका है, समझ में नहीं आ रहा क्या है। तो यहाँ पे आप अपना जो कर्सर है इसको लेके जाए, माउस को लेके जाए और बैक स्पेस दबाए। अब देखिए इसके नीचे सारे ऑप्शंस आ गए कि ये क्या-क्या हो सकता था। तो अच्छा यहाँ पे दिख रहा है मुझे, तो ये मैं क्लिक कर दूंगा। मैं कुछ और आपको चीज़ें बताऊंगा जो कि शायद लिखने में इंग्लिश वर्ड्स हों, लेकिन यहाँ पे आपको लगता हो कि इंग्लिश वर्ड अगर लिख दूँ तो सेम टू सेम उसका उच्चारण हिंदी में जैसा होगा वैसा ही आ जाएगा। कई बार ऐसा नहीं होता है। तो मैं एक एग्जाम्पल दे के आपको बताता हूँ। जैसे हम मोनेटाइजेशन लिखते हैं, M O N E T I Z A T I O N, ये इंग्लिश का वर्ड है। अब स्पेस दबाएंगे इसके बाद तो ये देखिए ये मोनेटाइजेशन ऐसा कुछ कुछ आ गया। तो अभी हम फिर से बैक स्पेस दबाएंगे, हम देखेंगे कि यहाँ पे हमारे काम का कुछ दिखा रहा है या नहीं। मोनेटाइजेशन, मोनेटाइजेशन, यहाँ पे हमारे काम का कुछ भी नहीं है। तो इस स्थिति में हम क्या करेंगे, जब कोई इंग्लिश का वर्ड हम हिंदी में लिख रहे हों और वो रिजल्ट हमें नहीं मिलता है जो हमें चाहिए, तो सबसे इजी उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, रामबाण उपाय बता रहा हूँ, एक उपाय ही काफ़ी है। आप क्या कीजिए, आप पढ़िए पहले इस शब्द को, ये कैसा उच्चारण हो रहा है, मोनेटाइजेशन। अब मैं बैक स्पेस मार के इसको सारा खत्म कर देता हूँ। अभी मैं शुरू से सोचूंगा कि मोनेटाइजेशन, अब जैसा जैसा आप उच्चारण कर रहे हो तो एसएमएस लैंग्वेज में आप वैसा वैसा ही लिखो। आप इंग्लिश शब्द के, इंग्लिश जो शब्द है उसके अल्फ़ाबेट्स को भूल जाओ कि उसमें क्या-क्या है। आप हिंदी पर ध्यान दो। हिंदी आप अगर उच्चारण कर रहे हो मोनेटाइजेशन, तो देखिए मेरे दिमाग में क्या आ रहा है, मोने टाई, टाई, अब टी आई नहीं लिखेंगे हम, टी ए आई लिखेंगे, टी ए आई, मोनेटाइजेशन। तो यहाँ पे हम जेड करेंगे, जे टी आई ओ नहीं लिखेंगे। मैंने कहा आपको कि इंग्लिश का वर्ड हम भूल जाएंगे, हम हिंदी उच्चारण पर ध्यान देंगे। तो मोनेटाइजेशन, एस एच ए एन, शन। अब हम स्पेस मार के देखेंगे, ये देखिए मोनेटाइजेशन, बिल्कुल वो चीज आ गई, आउटपुट मिल गया हमें जो हमें चाहिए था। एक और हम ट्राई करके देखेंगे, एग्जामिनेशन, ये तो आ गया हमारा। कई सारे शब्द ऐसे होते हैं जो नहीं आ पाते यहाँ पे, तो आ, उन चीज़ों को आप हिंदी उच्चारण पर ध्यान दीजिए तो आ, वो एग्जैक्टली वही आउटपुट आपको मिलेगा जो आपको चाहिए था। तो इस तरीके से हम कुछ भी यहाँ पे एसएमएस लैंग्वेज में लिख के इसको हम ट्राई कर सकते हैं, हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं। इंग्लिश में जो कुछ भी लिखते हैं वो हिंदी में कन्वर्ट हो जाता है, आराम से कॉपी पेस्ट हो जाएगा और हमारा काफ़ी टाइम बच जाता है। अगर हम हिंदी में प्रॉपर टाइपिंग करते हैं हिंदी कीबोर्ड को यूज़ करके तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है। यहाँ पे आपको इजीली एसएमएस लैंग्वेज में लिख कर जो दो मिनट का काम, पाँच मिनट का काम है, वो दस सेकंड में, पाँच सेकंड में मिल जा रहा है। काफ़ी टाइम बचता है आपको। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी, काफ़ी हेल्पफुल रही होगी आपके लिए। तो कमेंट में बताइए, ऐसे वीडियो ही मैं इसके आगे भी बनाता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही।
तो दोस्तों अगर आज ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट में मुझे बताएं, और इसी तरीके के और भी वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो वो भी बताएं कमेंट बॉक्स में कि आप क्या देखना चाहते हैं, और इस वीडियो में अगर कुछ बुरा लगा है वो भी बताइए। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगले वीडियो में हम जल्दी मिलेंगे आपसे। तो अभी के लिए टाटा।